सिर्फ एक लवंग से आप किसी भी स्त्री को पल भर में अपने वश में कर सकते हैं, उसको अपने प्यार में दीवानी बना सकते हैं। मेरे प्यार पर भक्तों, मेरा वादा है आपसे, ना मंत्र बोलने की जरूरत होगी और ना ही किसी माला की जरूरत होगी। मेरे प्यार पर भक्तों, सिर्फ एक लवंग लेना है और इसी लवंग से वशीकरण टोटका कर देना है और चमत्कार देखिएगा, आपका प्यार हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में तड़पेगा। मेरे प्यार पर भक्तों, किसी भी स्त्री को पल भर में वश में करना हो, उसके दिल में अपने लिए मोहब्बत भरना हो, उसको अपने प्यार में दीवानी बनाना हो, तो सिर्फ एक लवंग लेकर के घर बैठे इस वशीकरण टोटका को कर दीजिएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, यदि आपका प्यार आपको छोड़ दिया है, बात नहीं करता है, नफरत करता है, दूर चला गया है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और वशीकरण को जरूर समझिएगा, ताकि जैसे ही आप इस वशीकरण टोटका को कीजिएगा, आपका प्यार तुरंत आपके पास फोन करना शुरू कर दे, आपसे बात करना शुरू कर दे। इस वशीकरण टोटका को कब करना है, कैसे करना है, वशीकरण करने का सही तरीका क्या है, पूरा मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आइए बताते हैं। उसके पहले मैं आपसे एक विनती करूंगा कि यह बहुत ही खास, बहुत ही शक्तिशाली वशीकरण टोटका है। इस वशीकरण टोटका को किसी गलत व्यक्ति के हाथ में नहीं जाने दीजिएगा। मैं आप सभी को एक बात और बता दूं, ये जो वशीकरण टोटका है आजमाया हुआ है, जिसने भी किया है उसका प्यार उसको मिल चुका है, वो अपने प्यार को पाकर खुश है। मेरे प्यार पर भक्तों, हम प्रतिदिन नए नए वशीकरण टोटका लेकर आते रहते हैं और पूरा कोशिश करते हैं कि आप सभी का प्यार आपको मिल जाए। और हमें खुशी प्राप्त होती है कि हमारे बताए हुए वशीकरण टोटका से आप लोगों का प्यार मिल जाता है। लेकिन कुछ कुछ ऐसे मेरे भक्त हैं जो कि वशीकरण करने में कहीं ना कहीं गलती कर देते हैं, जिसके कारण उनका प्यार उनसे बात नहीं करता है। घबराने की जरूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में वशीकरण का एक ऐसा तरीका बताऊंगा मैं आप सभी को, वशीकरण का एक ऐसा विधि बताऊंगा जो कि आज तक कभी फेल नहीं हुआ है। और जैसे ही आप कीजिएगा, आपका प्यार पल भर में आपका दीवाना हो जाएगा। यदि किसी स्त्री को दीवानी बनाना चाहते हैं तो पल भर में वह स्त्री आपकी दीवानी हो जाएगी। किसी पुरुष को दीवाना बनाना चाहते हैं तो पल भर में वो पुरुष आपका दीवाना हो जाएगा। बस आपको ये वशीकरण टोटका सही तरीके से करना है। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा, ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इतना मेहनत करके वशीकरण मंत्र सिद्ध करते हैं ताकि आप सभी का प्यार आपको मिल जाए। देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों, करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा।
आप एक लवंग ले लीजिएगा, सिर्फ एक लवंग, सिर्फ एक लवंग का ही चमत्कार है इसमें। ना मंत्र की जरूरत है, ना ही माला की जरूरत है, ना ही किसी अन्य सामग्री की जरूरत है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि गुरुजी हमें किसी को ये खिलाना पड़ेगा, ये पिलाना पड़ेगा। नहीं, इस Vashikaran totka में आपको ना किसी को कुछ खिलाना है ना पिलाना है, बहुत ही आसान है। सिर्फ एक लवंग लीजिएगा, ठीक है ना। इस लवंग को लेकर के आप क्या कीजिएगा, रात को सोते समय जैसे ही आप बेड पे सोने जाते हैं, सब कोई आपके घर के सो जाए, आपके अगल-बगल के लोग भी सो जाए, तो उस लवंग को आप क्या कीजिएगा, आप अपने दाहिने कांख में, जो यहाँ पे होता है, यहाँ कांख में आपको दबाना है उस लवंग को, और प्यार का यानी कि उस स्त्री का सात बार नाम लेना है और सो जाना है। इतना ही करना है, ज़्यादा नहीं। उस लवंग को इस कांख में दबाना है और प्यार का सात बार नाम लेना है और सो जाना है, कुछ नहीं करना है। बस सुबह जगते जगते आपको क्या करना है, उस लवंग को छत पे या छप्पर पे रख देना है। जैसे ही सुबह धूप निकलेगा, कम से कम उसको चार से पाँच घंटे तक धूप में रहने दीजिएगा उस लवंग को। उसके बाद में उस लवंग को क्या कीजिएगा, पीस करके चूर्ण बना दीजिएगा, महीन कर दीजिएगा, पीस करके चूर्ण बना दीजिएगा। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। उस चूर्ण को लेकर के आप सात बराबर बराबर भाग में बांट दीजिएगा, सात बराबर भाग में बांट दीजिएगा। आप सबसे पहले वाले भाग को, कोई भी एक भाग को लेकर के किसी चौराहे पे खड़े हो जाइएगा और उसको अपने सर से सात बार उल्टा घुमाइएगा और उस लड़की का नाम लीजिएगा, उस स्त्री का नाम लीजिएगा, उस प्यार का नाम लीजिएगा जिसको वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं। सात बार नाम लेने के बाद में उसको वहीं पे जला देना है। फिर अगले दिन आप जाइएगा, इसी प्रकार से एक भाग लेकर के इसी प्रकार से सर से घुमाइएगा, प्यार का सातवां नाम लीजिएगा, जला दीजिएगा। सात दिन आपको जलाना है। ये असर पहले ही दिन से शुरू हो जाएगा, ये असर पहले दिन से शुरू होगा, आपके प्यार के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा करेगा और आपका प्यार आपको चाहने लगेगा। धीरे धीरे वो आपके लिए तड़पना शुरू कर देगा। हो सके तो एक दिन में ही बात करने लगे, हो सके तो दो दिन में ही बात करे, लेकिन ये सात दिन का समय रहता है। सात दिन के भीतर में ही आपका प्यार आपसे बात करेगा। किसी किसी का बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका एक दिन में ही काम हो जाता है। देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों, बस इतना सावधानी बरतना है कि Vashikaran को करते समय कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं, और जब भी Vashikaran करे स्नान करके साफ कपड़े धारण करके करे, सच्चे मन से करे, आपका काम जरूर होगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।